Welcome back. इस वीडियो में हम जानेंगे Gudcef 50 M G dry powder suspension के बारे में। तो ये एक एंटीबायोटिक होता है और पीडियाट्रिक यूज़ के लिए होता है, मतलब बच्चों में यूज़ के लिए होता है। तो ये जो सस्पेंशन है, इसमें जो इसका एक्टिव कंस्टिट्यूएंट है वो सीफोडॉक्सिम प्रोक्सिटिल होता है। इसकी कंपोजिशन इसकी हर फाइव एम एल में फिफ्टी मिलीग्राम होती है। बच्चों को ये प्रेस्क्राइब किया जाता है। तीन महीने से बारह साल तक के जो बच्चे हैं उनके लिए सूटेबल होता है। अब ये जो सस्पेंशन है, जो एंटीबायोटिक है, इसके जो Uses हैं, ये ईयर यानी कान के इन्फेक्शन जो होते हैं, जिसको कि हम ओटाइटिस मीडिया कहते हैं, मिडिल ईयर का इन्फेक्शन, उसके ट्रीटमेंट में इसको यूज़ किया जाता है। आँखों का इन्फेक्शन जिसे कंजक्टिवाइटिस कहा जाता है, उसके ट्रीटमेंट में। naak ka infection साइनोसाइटिस, थ्रोट यानी गले का इन्फेक्शन फेरेंजाइटिस, निमोनिया के केस में इसको यूज़ किया जाता है। इसके अलावा स्किन का इन्फेक्शन सेलुलाइटिस, सिस्टाइटिस जो हमारा यूरिनरी ब्लैडर है उसका इन्फेक्शन, साइनोसाइटिस जो नाक के जो स्पेसेस होते हैं जब वो उसमें सूजन हो जाती है साइनस में, उसको साइनोसाइटिस कहा जाता है, उसके ट्रीटमेंट में। जीआई ट्रैक्ट जो होता है हमारा, जिसको कि हम हमारा आहार नाल भी कहते हैं, गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट, उसमें जब गैस्ट्रो एंट्राइटिस हो जाता है उसको ट्रीट करने में। यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन जिनको कि यूटीआईज भी कहा जाता है, मूत्र मार्ग से संबंधित जो इन्फेक्शन होता है उसके ट्रीटमेंट में। इसके अलावा इसको टाइफाइड फीवर के ट्रीटमेंट में भी यूज़ किया जाता है बच्चों में और जो किशोर होते हैं उनमें। तो अब Gudcef फिफ्टी जो है, इसका यूज़ जो है ब्रोंकाइटिस के ट्रीटमेंट में किया जाता है। ब्रोंकाइटिस एक ऐसी कंडीशन है जिसमें हमारे जो ब्रोंकस होते हैं उसमें जब इन्फ्लेमेशन हो जाता है, इन्फेक्शन हो जाता है, उस कंडीशन के ट्रीटमेंट में इसको यूज़ किया जाता है। जो ब्रोंकस जो होते हैं, जब हमारे सांस की नली आगे चल के डिवाइड होती है राइट एंड लेफ्ट ब्रोंकस में, फेफड़ों तक पहुँचती है, वो ब्रोंकस होते हैं उनमें जब इन्फ्लेमेशन और इन्फेक्शन होता है तो ब्रोंकाइटिस कहते हैं इस कंडीशन को। कम्युनिटी एक्वायर्ड निमोनियाज, जो निमोनियाज होते हैं उसके ट्रीटमेंट में, फेरेंजाइटिस गले के ट्रीटमेंट में, टॉन्सिलाइटिस का। इसके अलावा आप जानते हैं कैसे काम करता है। तो Gudcef फिफ्टी जो होता है ये एक एंटीबायोटिक होता है। ये काम कैसे करता है? अब जो बैक्टीरिया होते हैं जो कि इन्फेक्शन फैलाते हैं उनको ये किल करता है, उनकी सेल वॉल की सिंथेसिस को ये रोक देता है, इनहिबिट कर देता है। ये उनकी जो पेनिसिलिन बाइंडिंग थ्री प्रोटीन्स होते हैं उनके साथ में बाइंड करता है और उनके पेप्टाइडोग्लाइकेन्स की सिंथेसिस को रोक देता है, जिसकी वजह से बैक्टीरिया की सेल वॉल नहीं बनती है। तो अब इसकी जो पीडियाट्रिक डोजेस हैं, छः महीने से बारह साल तक के जो बच्चे हैं उनके लिए जो निर्धारित डोज हैं, जो रिकमेंडेड डोज हैं, वो बॉडी वेट के हिसाब से पाँच एम जी पर के जी होती है। अब ऐसे बच्चे जो कि बारह साल से बड़े हैं या फिर जिनका वजन पचास किलोग्राम से ज़्यादा है या फिर जो एडल्ट्स हैं, उनके लिए जो इसकी डोज है वो दो सौ M G every twelve hourly होती है। मतलब बारह घंटे में दो सौ एम जी और उसके बाद अगले बारह घंटे एम में और उसके बाद अगले बारह घंटे में दो सौ एम जी। तो ये जो डोज होती हैं अलग अलग बीमारियों में अलग अलग हो सकती हैं। बॉडी कंडीशन के हिसाब से डॉक्टर इसको डिसाइड करते हैं, बॉडी वेट को देखकर, एज देखकर। तो आप अपने डॉक्टर के रिकमेंडेशन से इसको लें। तो जो Dose Calculation होती है Gudcef फिफ्टी की, हम बात करेंगे एक्यूट ओटाइटिस मीडिया जिसकी हमने बात करी, मिडिल ईयर के इन्फेक्शन में, गले के इन्फेक्शन में और टॉन्सिलाइटिस की कंडीशन में।
तो मान लें अगर बच्चे की उम्र पाँच से छः महीने और वजन बच्चे का पाँच किलोग्राम है तो Gudcef फिफ्टी यानी सीफोडॉक्सिम कितना देना चाहिए। तो अभी हमने जाना था कि वजन के हिसाब से जो इसकी स्टैंडर्ड डोज होती है वो फाइव एम जी पर के जी होती है और इसको दिन में दो बार दिया जा सकता है। अगर मान तो अगर बच्चे का वजन अगर पाँच किलोग्राम है तो पाँच किलोग्राम इंटू पाँच मिलीग्राम तो ये होता है twenty five milligram. Twenty five milligram single dose में बच्चे को दवा देनी चाहिए, जानी चाहिए उसके, ऐसा बच्चा जिसका वजन पाँच किलोग्राम है। तो, तो हमें देखना है कि ट्वेंटी फाइव मिलीग्राम जो दवा है वो कितने एम एल इस सिरप में आएगी। तो हमें पता है कि Gudcef फिफ्टी जो होता है उसकी स्ट्रेंथ है उसकी हर फाइव एम एल में होती है। Each five M L contain cefpodoxime proxetil fifty milligram. तो एक एम जी आएगा पाँच डिवाइडेड बाई पचास, तो ट्वेंटी फाइव मिलीग्राम सीफोडॉक्सिम कितने एम एल सिरप में आएगा, वो आएगा पाँच इंटू पच्चीस डिवाइडेड बाई पचास, तो आएगा two point five M L syrup में। तो मान लें अगर बच्चे का वजन दस किलोग्राम है तो दस किलोग्राम के हिसाब से जो बॉडी वेट के हिसाब से जो हम कैलकुलेशन करेंगे उसमें टोटल पचास मिलीग्राम सीफोडॉक्सिम हमको देनी होगी दस किलोग्राम वेट वाले बच्चे के लिए। तो हमें पता है कि पचास मिलीग्राम इसकी पाँच एम एल में आती है। तो ये जो अभी हमने कैलकुलेशन करी है अभी आपके सामने ट्वेंटी फाइव मिलीग्राम सीफोडॉक्सिम वाली, उसकी जस्ट डबल यानी टू पॉइंट फाइव एम एल की जस्ट डबल पाँच एम एल सिरप में पचास मिलीग्राम सीफोडॉक्सिम प्रोक्सेटिल आएगा। तो ये जो दस किलोग्राम वाली जो कैलकुलेशन थी इसको देख सकते हैं, ये ऐसे होती है इस तरीके से टोटल पाँच एम एल सिरप जो है उसके लिए हमें दस किलोग्राम वाले वजन वाले बच्चे को देनी होगी। अब इससे रिलेटेड कुछ जनरल इंस्ट्रक्शंस होती हैं। जो Gudcef फिफ्टी सिरप जो होती है उसको खाने के साथ या खाने के बिना दिया जा सकता है। इसको ज़रूरत से ज़्यादा जितनी जो प्रेस्क्राइब डोजेज़ हैं उससे ज़्यादा नहीं देना चाहिए। बच्चों को अगर आप एंटासिड दे रहे हो, इसके साथ में प्रेस्क्राइब कर रखा है डॉक्टर ने, तो उस एंटासिड को आपको कम से कम एक घंटे पहले देना है इस दवा को देने से पहले, या फिर इस दवा को देने के कम से कम दो घंटे बाद आपको एंटासिड देना होगा। अभी जो दवा है इसमें हमें रिकमेंडेड मात्रा में ही पानी इसमें मिलाना चाहिए। इसका जो लेवल है जहाँ पे आर एक्स लिखा है सीफोडॉक्सिम प्रोक्सेटिल, वहाँ पर एक निशान होता है, वहीं तक उसमें हमको वाटर ऐड करना चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं करना चाहिए। अब ये जो दवा होती है एक बार हमें मिक्स करने के बाद में चौदह दिन के अंदर इसका इस्तेमाल कर लेना चाहिए। तो अगर इस दवा को लेने के बाद में अगर आपके बच्चे को डायरिया, एलर्जिक रिएक्शंस या दूसरी कुछ प्रॉब्लम्स होती हैं तो इसके बारे में आप अपने डॉक्टर को तुरंत बताइए। अगर आपके बच्चे को बेहतर लगता है इस दवा को देने के बाद में उसका इन्फेक्शन ठीक होता है, उसके साइन एंड सिम्टम्स बेटर होते हैं, तो इस दवा को बीच में रोकना नहीं है, क्योंकि ऐसा रोकने से इस दवा का जो ड्यूरेशन जो था कोर्स का वो अधूरा रह जाएगा और इससे बच्चे का जो इन्फेक्शन था वो वापस आ सकता है और उसको बाद में ट्रीट करना मुश्किल होगा। अब इसके Side Effect, जो स्टमक पेन हो सकता है इससे, जो स्टूल्स हैं उनका कलर डार्क हो सकता है, क्ले कलर का हो सकता है, भूख इससे कम लग सकती है, पेट में काफ़ी ज़्यादा गैस बन सकती है, टेस्ट चेंज हो सकता है, सर दर्द हो सकता है, सिर चकरा सकता है, इसके अलावा डायरिया हो सकता है, इसके Side Effects हैं।
तो इससे रिलेटेड स्पेशल वार्निंग्स और प्रिकॉशंस ये हैं कि अगर आपके बच्चे को लिवर या किडनी से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम्स हैं तो इसके बारे में आपको अपने डॉक्टर को ज़रूर बताना चाहिए। अब इसके जो कॉन्ट्राइंडिकेशन मतलब कौन नहीं ले सकता है इसको, तो ऐसे बच्चे जिनको सिफेलोस्पोरिन ग्रुप्स के एंटीबायोटिक से एलर्जी है वो इसको नहीं ले सकते। अब इसके कुछ सब्सटीट्यूट जो हैं वो कौन कौन से हो सकते हैं, तो सेफस्ट्रॉन्ग फिफ्टी एम जी सस्पेंशन ये सिप्ला बनाती है इसको, क्यूटेक्सो फिफ्टी को बनाते हैं एमक्योर, और माइक्रोसेफ को बनाता है माइक्रोलेब्स, महापॉड फिफ्टी को बनाता है मैनकाइंड, पैसेफ फिफ्टी को बनाता है डॉक्टर रेड्डीज, स्विच फिफ्टी को एल्केम लेबोरेटरीज, वोकोसेफ डी एस को बनाता है वोकार्ड, और जिडोसेफ फिफ्टी एम जी को बनाता है मैक्लोइड फार्मास्यूटिकल्स। तो आई होप आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को ज़्यादा से शेयर करें। हम आपके लिए ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लाते रहते हैं, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching.